हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टो आर यूट्यूब प्लैट्फोर्म विकल लेर्निंग हब होप यौल आर डूइंग वेल माइनम इस विकास तो कंटीनू करते दोस्तों हमारे करंट अफेर के सेशन को और आज के मारी इस वीडियो में जुलाइ मन्थ टॉप करंट अफेर 2021 को लेकर आज हम डिसक्स करने वाले हैं जितने भी क्योंस होंगे मोस्लेक्टिव इन काफी इंपोर्टेंट होगे आपके सभी एक्जाम स्वेर आपकी जानकारी के लिए फिर भी अगर आपके मन में कोई सेजेशन हो हमारे लिए या फिर आपका अपना कोई डाउट हो तो प् बूलें शेयर करें अपने फ्रेंट्स में ताकि और भी कनेक्ट उसके फस्क्रेंट पर होगा दोस्तों कि हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा जल विद्यूत बांध इस देश द्वारा बनाया जा रहा है यहां पर इसकी फोटेज सामने हाई है यह बनाया जाने की समावन बीजिंगे आप सबी को पता होगा लेकिन जहां पर जो मुद्रह है क्रंसी दोस्तों यहांपकी वह रखेंगे यहां के जो हाल ही में रस्टपती है सी जिन्पी आगे बढ़ते हैं अगला क्योंसन आपके लिए यहां पर है सेकंड टी टॉंटी विसुकप जो भारत में होना था अब किस देश में आयोजित किया जाएगा अगर बात करें हम दोस्तों जो टी टॉंटी विसुकप था आपका वो इस साल भारत में होने वाला हाल ही में होसला कारिकर्म चला गया है जो होसला कारिकर्म है दोस्तों ये चला गया है जम्मू कस्मीर जो हमारी यूनियन टेर्सरी है तो जम्मू कस्मीर के केंदर सासित प्रदेश के उपरा जेपाल के दौरा यहां पर होसला कारिकर्म चला गया है क्या है इसमें वह आप पर देखेंगे उपराजीपाल जमुकस्मीर के कौन है दोस्तों मनोज सीना जिन्होंने यहाँ पर महिला उद्यमिता को उत्परेरित करने के लिए एक व्यापक कारीकरम जिसका नाम है होसला इंस्पाइरिंग हर ग्रोथ जो है नाम से यह लॉंच किया है इसके बारे में आप आपको बता दिया है यह जरूर शिद्यान में रखेंगे ताकि आपको याद करने में आसानी हो साथ यह आप जमुकस्मीर की बेसिक डिटेल्स जरूर देखेंगे यहाँ पर तो कैपिटल सिरिनगर है एंड नंबर ओफ डिस्टिक्स की अगर हम बात करें आपर 28 है लेफिन दोस्तों तो फीमेल क्रिकेटर फर्स्ट जो बनी है अंशुला राओ यहाँ पर आपका सही अंशुला रहेगा और यहाँ पर आप इमेज में देख पाएंगे यह एंड इंटर प्रतिबंद लगा दिया गया है यह पहली जो है हमारी महिला क्रिकेटर बन चुकी है अंशु संस्थापक संपादक है पाला गुमी शाइनाथन जो यहाँ पर आप इनका पूरा नाम देख पा रहे होंगे अगला क्यों आपके लिए यहां पर लिया गया है कि किस बैंक ने हाल ही में सलाम दिल से पहल शुरू की है यह जो सलाम दिल से पहल है दोस्तों यह HDFC बैंक के द के दोरान जो है दोस्तों यह पहल शुरू की है सलाम दिल से यह भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स अगर हम बात करें नोट करेंगे आपर HDFC के बारे में इसका जो मुख्याले है दोस्तों वह खापर है मुंबई महरास्ट्रा में एंड HDFC जो है बैंक दोस्तों उसके न साप जिसका नाम है बलेक बैलीड कोरल ऑसनेक की खोज की गई है यह जो इमेज में आप देख पा रहे हूँंगे यह है बलीक बैलीड कोरल सनेक और इसकी खार जो है दोस्तों यह उतराखंड में हाल ही भाता यह रहा कंड की बारे में थोड़ा से जाने रहान दिपिन नही स्टिक्स हैं तेरा गवर्णर है यहां पर अभी बेविरा निमोर्य और यहां के जो सीम है दोस्तों वो बदल गए है रब बन गए है पुसकर शिंख धामी लोकसभा की सीटे पांच और राजसभा की सीटे यहां पर तीन है ध्यान में रखेंगे अगला क्यों बढ़ते हैं न है बैंगलोर रेलवे स्टेशन पर आगे बढ़ते हैं कौन हाल ही में उत्तर प्रदेश पुलिस के नए डिजीपी चुने गए हैं तो काफी इंपोर्टेंट क्योशन है दोस्तों यह जितने भी अभी हाल ही में यूपी के भी एक्जाम होंगे एंड वैसे भी तो यह काफी इंपोर्टेंट के उसन हो जाता है यहां पर उत्तर प्रदेश के नए डिजीपी चुने गए हैं उनका नाम है मुकुल गोईल एंड इमेज में आप इनको देख भी पाएंगे यह है मुकुल गोईल अगला के उसन आपके लिए यहां पर है कि हाल ही में किसके द्वारा नेक्स गरम बात करें तो हाल ही में टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली भारत की पहली जो महिला गोल्फर बनी है उनका नाम यहां पर क्या रहेगा इमेज में आप देखेंगे यह हैं अदिति आशोक जिनका नाम है अडिये टोक्यो ओलंपिक में चेना के एथलेट दोस्तों तो इनका नाम है MP यहां पर इमेज में देखेंगे यह एथलेट है नेक्स्ट अगर हम बात करें अगला के उसना आपके लिए लिया गया है किस देश को हाल ही में डबलो एच्चो दोवारा पूरी तरह से मलेरिया मुक्त घोसित कर दिया गया है त तो आप देखेंगे वर्ड हेल्थ ओर्गनाइजेशन डबलो एच्चो की फुल फोर्म रहेगी इसका हेड़कॉर्टर की बात करें तो कहां पर है जैनेवा जैनेवा कहां पर है स्वीजरेंड में इसकी स्थापना जो है वो साथ अप्रेलोनी 1440 को हुई थी वो भी आपको मिश्रा यह सिरफ 12 साल चार महीने और 25 दिन की उमर में दोस्तों अभी मन्यो मिश्रा जो है वो सत्रन जितियास के सबसे युवा ग्रेंड मास्टर काईनों ने खिताब जीत लिया है नेक्श बढ़ते हैं अगला के उसनाप के लिए आपके होगा कि क्वेंपू राष्ट्र किशोर पांडा जिन के द्वारा क्वेंपू राष्ट्र पुरुषकार हाल ही में जीत लिया गया है यहां पर आप नोट भी करेंगे दोस्तों तो यह जो है दोस्तों बीश्मी सधी के द्वंगत कंणड कवी क्वेंपू की समरीती में स्थापी तेकर राष्ट्र किस की तो यहां पर अमेरिका जो है वो नंबर ऊन पर रहा है यहांब इंपॉर्टनर हो जाता है हमारे देश बहरत के बारे में जाना तो भारत का बाइछ में 20 में नंबर पर यहां पर रहा है ध्यान में रखेंगे नेक्स बढ़ते हैं इसे के साथ अगला क्यों आपके लिए यहां पर है कि हालती में एसिया के सबसे लंबे हाई-speed track नेक्स का उध्गाटन भारत में किस थान पर किया गया हैं काफी important कुछ इस razor बनाया जाना है एंड यहां पर आप देख वाएंगे यह क्या जा रहा है इंदोर में दोस्तों इंदोर कह allies नेक्स इसका नाम है इस यहांपर आपणे अपर आ जहना है क्योंकि सबसे ज़्यादा नैशनल पार्प जो है वो यहीं पर है बांदोगड कानहा सत्पूरा संजे मादो पन्ना पेंच सभी जो हैं काफी इंपोर्टन्ट है यहां पर जो गवर्णर है वो अभी हाल ही में बदल दी गए हैं जिनका नाम है मंगो भाई चगन सिंग पटेल layers now क के लिए है हाल ही में भारत का दूसरा सबसे क्रिकेट स्टेडियम कहां बना इस पर देखेंगी व्लिटर्ड औरी ऐ हैं त्यों जांभी और्धियंक के केउने चाहल के फचिन और बढ़ाई बन गई है तो महिला तेराक ओलम्पिक में दोस्तों यहाँ पर क्वालिफाई किया है माना पटेल ने हैंडी यह हैं इमेज में आप देख पारे होंगे इन्होंने क्वालिफाई करने वाली यह बारत की पहली महिला बन चुकी है next question यहाँ पर आपके लिए होगा कि हाल ही में किस देश में दुनिया का सबसे अधिक तापमान दर्ज किया गया है सबसे अधिक तापमान अभी आपने काफी चर्चा में सुना होगा गर्मी से काफी जो है एक जगया है जो पाकिस्तान में है जिसका नाम है जैकोबाबाद वह इस तरह से आप यहां पर देख पाएंगे दोस्तों यह है सिटी जेकोबबाद जो पाकिस्तान में है नेक्ष बढ़ते हैं इसी के साथ अगला के उस्टन आपके लिए है 21 हाल ही में हुई है तो यहां पर फॉर्मुला वन ऑउस्ट्रैलियन ग्रेन प्रिक्स 2020 कि सब्साइब बन गए है मैक्स वर्ष्टप्न काफी important है अगला के उसनाप के लिए हम पर है कि हाल ही में राष्टपती, रामनात, कोविन जी दुआरा, कितने राज्यों में नए राजपाल नियुक्त की हैं, तो अभी आपको पता है काफी सारे जो है, मंतरी मंदल में विस्तार हुआ है, उनको लेकर हम discuss कर चुके हैं, पर देखेंगे, करनाटक के जो भी हाल ही में नए राजपाल बने गए है, थावर, चंद, गहलोत, एंड इसी तरह मद्यप्रदेश में जो नए राजपाल बने है, मंगू भाई, चगन भाई, पतेल, एंड यहाँ पर मिजोरम में, डोक्टर हरी बाबु, कम भंपती, हिमा बन्डारू धतत्रे धार में रखेंगे, आगे बढ़ते हैं, अगला के उसनाप के लिए आपर है, कि हाल ही में किस राज्ये ने मुख्यमंत्री शेहरी आवास निकाए, स्वामित्यु योजना आरम की है, यह योजना है, दोस्तों, यह आरम की गई है, हर्याना राज्ये न मुख्यमंत्री शेहरी आवास निकाए, स्वामित्यु योजना को आरम किया है, हर्याना के बारे में जान लेना ठीक रहेगा, एक्जाम्पों एंट व विव से, कैपिटल चंडिगड है, पंजाब की कैपिटल भी चंडिगड है, नमबर ओफ डिस्टिक्स की बात करें, 22 है गवर्नर यहाँ पर अभी हाल ही में बंडारू धतात्रे जी को बना दिया गया है, लोकसभा की सीटे 10 हैं और राज्यसभा की सीटे 5 हैं यहाँ पर, आगे बढ़ते हैं इसके साथ ही देखें, 24 क्यूस्टन है, किस राज्य सिरकार दवारा 149 साल पूरानी दर्बार मूँ प्रमप्रागोर समाप्त कर दिया है, तो यहाँ परमा आपको एक बात बता है धो दोस्तों, जैसे की जम्मु कस्मीर था, तो जम्मू कस्मीर में जो आपकी समर कैपिटल अलग होती है, एंड विंटर कैपिटल अलग, उसी के कारण जो है आपके पूरी जो है, दर्बार ज होंगे तो यह अभी हाल ही में बंद कर दिया है नेक्स्ट अगर हम बात करें नेक्स्ट क्योशन है आपका 25 की हालिया रिपोर्ट के अनुसार वैस्ट्विक साइबर सुरक्षा सुचकांग 2020 में भारत का क्या स्थान रहा है तो वैस्ट्विक साइबर सुरक्षा सुचकांग 2020 2020 में भारत का स्थान रहा है 10 काफी इंपोर्टेंट है यहां पर आप इमेज में देख पा रहे होंगे दस्वे नंबर पर हमारा देश भारत यहां पर रहा है नेक्स्ट अगर हम बात करें क्योस्टन है किसने हाल ही में इमेज में देख पा रहे होंगे यह हैं दोस्तों निहाल शरीन जिनोंने सिल्वर लेक ओपन सतरंज टूर्नामेंट को जीद लिया है काफी इंपोर्टेंट है एंड अगला के उससनी आपर अपके लिए होगा कि हाल ही में तृपुरा राज्य के नए लोका युक्त को नियु को देखेंगे आप बार-बार वीडियो को देख रहे हैं अगर हमारे हम से कनेक्टिड है तो आपको यह अच्छे से याद हो जाएंगे आपके एक्जाम आने से पहले ही अगरतला नंबर ओडिश्टिक है एट गौर्णर अभी हाल ही में कौन बन गए है सत्य देव नारायन एसेसिन यहाँ पर लिखी गई है तो यहाँ पर अगर हम बात करें दोस्तों जो यह बुक है यह लिखी गई है धवल कुलकरणी के द्वारा एंड यहाँ पर आप इसका कवर पेज भी देख पा रहे होंगे धवल कुलकरणी ने इस बुक को लिखा है नाथुराम गोट से द्रू स्टोरी ओफ गांदी ऐसेसिन नेक्स्ट बढ़ते हैं इसके साथ आगला क्यूस्टन आपके लिए यहाँ पर होगा कि किस राज्य में इस बार का बावनवा अंतराष्टे फिल्म महुत्सव आयुजित किया गया है एंड यहाँ पर मैं आपको बता दो जो इक्याव और शावंत लोकसभा की सीटे दो हैं राजसभा की सीटे सिर्फ एक है ध्यान में रखेंगे आगला क्यूस्टन देख लें हैं नेक्स्ट है की हाल ही में दफॉर्थ लोयन ऐसेस्ट फॉर गोपाल कृष्ण गांधी नामक पुस्तक किसने लिखी है इस बुक है दोस्तों द कि हाल ही में ओप्रेशन खुकरी दा अंटोल्ड स्टोरी ओफ इंडियन आर्मी ब्रेवेस्टर पीस केपिंग मिशन नामक पुस्तक किसने लिखी है बुक्स रिलेटरी काफी क्योस्टन यहां पर इस बार हुए हैं तो उन सभी को हम साथ के साथ डिसकस करते चलते हैं आप अगर हमारी रेगुलर यह वीकली एंड जो भी मन्थली सेशन होते हैं इनसे कनेक्टेड हैं तो आपको करन्ट अफेर में कभी बी कोई प्रोब्लम नहीं होने वाली है तो यहां पर जितने भी क्योस्टन बन सकते हैं वह हम सभी आपके लिए लेकर आते हैं तो इस वीडिय पहुंची है तो यहां पर मिताली राज इमेज में आप देखेंगे क्रिकेटर हैं दोस्तों मिताली राज हैं जो ICC महिला वंडे रेंकिंग में सिर्ष पर पहुंच चुकी हैं तो काफी इंपोर्डंट है एंड नेक्स अगर हम बात करें अगला क्वेस्ट नहीं आपर करेंगे AFC के बारे में AFC फुल्फों मैं Asian Football Confederation जिसके यहां पर प्रेजिडेंट है सलमान बिन यहां का अगर हम हैड़कॉर्टर की बात करें तो मलेशिया में इसका हैड़कॉर्टर है क्वालालंपूर में जो इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों वह 1904 में हुई थी यह भी चीज़ें आपको नोट कर लेनी है नेक्स अगर हम बढ़ें आगला के उसने आप लिया गया है कि हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा रायत्व भरोशा चेतन्य यात्रा आयोजित की जाएगी दोस्तों अंदरप्रदेश राज्य की द्वारा ये आरंब की जाएगी अंदरप्रदेश राज्य की बढ़े में जानना इंपोर्डेंट है कैपिटल अमरा होती है नंबरों डिस्टिक्स यहां पर थर्टीन हैं गवर्नर हैं भी हरिस्चंद्रण सीम हैं यहां के वाई एस जगनमोहन रेडी लोकसवागी सीटे 25 राजसवागी सीटे 11 ध्यान में सबस्तरण और रखनें नेक्श बढ़ते हैं अगला केश्टन देख लेते हैं कौन हाल ही में भारत के नए स्वास्थ्य मंत्री बनाए गया है है को प्रकॉष हाने कपने बदाए से दिया गया या फिर किजी को कार्य बाहर किजी का बढ़ा दिया गया है कुछ ही है जो बिल्कुल नए आए हैं उनको भी हम देखेंगे बाद में तो यहां पर आप देख सकते हैं वारत के नए स्वास्ते मंत्री जो अभी हाल ही में बने हैं वो मंसुग मंडाविया जी को ब करनाएगे हैं रेल मंत्री के रूप में इससे पहले जो रेल मंत्री होते थे प्यूस गोयल जी होते थे अब उनको बदल कर यहां पर अश्वेणी वैशनव जी को यहां पर जिम्यदारी दी गई है इसी तरह नेक्स आप देखेंगे किरन रिजु जो हमारे खेल मंत्री होते उनको यहां पर कानून मंत्री बना दिया गया है इसके साथ ही आईटी मिनिस्ट्री का भी उनको जिम्यदारी दी गई है तो कानून मंत्री और आईटी मंत्री जो हमारे किरन रिजु जी हो गए है नेक्स अगरम बात करें तो हरदी पूरी आप देख पाएंगे जो पट्र कोरव ठाकुर दोस्तों जो अब खेल मंत्राले समवालेंगे उसके साथ ऑसके साथ एनफोर्मेशन तथा ब्रोड कास्टिंग भी दोस्टोल जोमेद्रै वहोते थे अब होतलो मिनिस्टर नंहा कर वानी जी मंत्राले और कंज्यूमर मंत्री बन चुक्य है धर्मैंदर जो हमारे है, ज्योतिराधित्य, सिंधिया, वह सिविल ऐविये शन मीनिस्ट्री को संभालेंगी ज्योति राधित्य, शिंधिया इसके साथ जो प्रुषोत्तमुरूपराला हैं, दोस्तों, वह फिशरीज, ईनिमग हस्बेंटरी, मिनिस्ट्री को देखेंगे, इन साथ को आपने याद कर लेना एक लिख लेना था कि आपको अच्छे से याद हो जाएं अगला अगर हम देखें तो आप नोट कर पाएंगे पशुपती पारस जो है दोस्तों ये फूड प्रोसेसिंग मिनिस्ट्री को देखेंगे इसी तरह जी किशन रेडी जो है वो कल्चर टूर हम दुनिया का सबसे उंचा रेट महल बनाया गया है कुछ इस तरह से आप इमेज में देख पा रहे होंगे दोस्तों ये पूरा जो है रेत का बनाया हुआ हो एक महल है जो डैनमार्क में बनाया गया है तो यहां पर आपका यह आंसर बिल्कुल सही होगा जो दुनिया का ती प Els You पर आप करेंगे स्पर्स की फूल tea system for pension administration रक्षा तो इस धिस को आपने ध्यान में रख लेना यह एक एकरित प्रनाली है जो लागू की गई है रक्षा मंत्रा लेके द्वारा अगरा क्योस्टन यहां पर लिया गया है कि हाल ही में किस राज्य ने जी आई टैग परमानित भालिया गेहूं की पहली खेप निर्यात की है तो यहां पर क्योस्टन ऐसे भी बन सकता है दोस्त पहली केप गुजरात से केन्या और स्रिलंका को निर्यात की गई है इसके साथ दोस्तों यह जो भालिया गेहूं है यह प्रोटेन के मात्रा से भरपूर होते हैं और इनका स्वात जो हो थोड़ा सा मीठा होता है गुजरात के बारे में जानते हैं काफी इंपोर्टेंट है तो यहां पर आप नोट करेंगे कैपिटल गांदीनगर है साथी नंबर ओफ डिश्टिक्स 33 है गोर्णर है आचारी देववर्थ सीम है यहां पर विजे रुपानी तो डांस यहां पर जो निर्ते होते हैं वो हैं उनमें फेमस हैं डांडिया घरबार टिपानी और आप यह लिए और किस ने जाख और होगे अपर तो यहां पर देख पा रहे होंगे तो यहें मिला है जर्मनी में और ॉमर है बताई गया है इसके जो है सबसे पुराना हजार साल पुराना लगबगग की जो है डेट बताई गही है सबसे पुराना था यह महना गया है जर्मनी में खोजा गया है next वरं बड़े अगला किसने हां पर है कि किसको हाल ही न कि टोकियो उलंपिक के लिए जूरी के रूप में चुना है तो यहां पर टोक्य ओलंपिक के लिए जूरी के रूप में चुने गए हैं बात की दरफ से यहां पर है पावन सिंग आपका यहां पर बिल्कुल सही आंसर होगा कौन है तो भारतिय राष्ट्रिय राइफल संग के एन र ए आई के संयुक्त महासची हो है पावन सिंग यहां पर आप इनकी इमेज देख पा रहे होंगे यह है पावन सिंग जिनको यहां पर जूरी के रूप में चुना गया है इस बार टोक्य ओलंपिक में अगला क्योशन आपके लिए आपके होगा कि हाल ही में एयर लाइन्स ओफ दे इयर दो हजारी किस पुरुषकार किसने जीता है यूरो कप की बात करें 2020 चैंपियंज का जो आभी हाल ही में किताब जीता है वह इटली ने जीता है इटली यहां पर आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा कुछ इस तरह से आप देख पा रहे होंगे इटली के बारे में आप थोड़ा सा जान लेते हैं एक्जाम पो इंड किता जीता है जैसे कि हैंने महिला में देखा था वैंबल्डन उसमें और यहां पर विमल्डन जूर्ण पुरुष चेंपियंशिप का किताब है दोस्तों यह ज कोलेकर जंसन क्या निती 2021 और तीस को लेकर तो काफ़ी इंपोर्टेंट है एंड यहां पर आप इस दिसको नोट कर लेंगे UP के बारे में जानना काफ़ी इंपोर्टेंट है एक्जाम पोइंड ओ विव से Capital आप सभी को पता है लखनो है अगरा के उसन आपके लिए है कि भारत के पहले Crypto Game Garden का उद्धाटन हाल ही में कहां पर किया गया है तो इस भारत का पहला Crypto Game Garden होने वाला है जिसका उद्धाटन जो दोस्तों दहरादुन की देखेंगे में कि हाल ही इथियोपियां काफी वे दोस्तों connected है हमारे देश nic लिए इसके बारे में जाना ज़रूरी है एक्सार एक्सार में क्योस्हां बन सकता है तो यहां पर जो राष्टवतीं बनाये गए है एथियोपीया के वो अभी एहमद बंग गया एथियोपीया में जो इस्ट अफेरिका में जो है लाई करता है इसे इसको भी आपने नोट कर लेना है अगला क्यों आपके आपके देख पारेंगे 49 में की हाल ही में परेटकों के लिए विशु का सबसे गहरा पूल कौन सा और कहां पर बनाए गया है यहां पर जो परेटकों के लिए विशु का सबसे गहरा पूल है दोस्तों यहां पर गिनीज वर्ड बुको रिकोर्ड में भी इसका नाम आ चुका है एंड इसकी गहराई की बात करें तो यह 60.02 मीटर जो है यहां पर इसकी गहराई मापी गई है यहां पर कुछी इस तरह से आप इसकी इमेज निकल गर सामने आई हैं ध्यान में रखेंगे अगला क्यों आपके लिए आपर होगा 50 क्योंस आज हम डिसकूस करने वाले हैं इसके लावा भी important और देखेंग हाल ही में बारत के पहले LNG सुविधा सयंत्र का उधगाटन कहां पर किया गया है तो बारत का जो पहला LNG सुविधा सयंत्र का उधगाटन किया गया है दोस्तों यह नागपूर में किया गया है अब इस तरह से विकल चलते हैं तो वहाँ पर कौन करेगा इसका उधगाटन परिवयन मंत्री परिवयन मंत्री कौन है दोस्तों तो नितिन गड़कर ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखनी होगी और नागपूर में इसका जो है उद्गाटन किया गया है तो यहां पर इमेज में भी आप देख पा रहे होंगे कुछ इस तरह से एंड अगला के उसना के लिए यहां पर होगा कि हाल ही में शेर बहादूर देवया पांच भी बार किस देश के नए प्रधान मंत्री बन गए हैं यह भी काफ़ इंपोर्टेंट है क्योंकि कम से कम अपने आसपरोस के जो देश होते हैं उनके बारे में जानना काफी इंपोर्टेंट रहता है तो शेर बादूर देवया एंड यहां पर जो कैपिटल हो काठमणू है आप सभी को पता है है अगला क्योशन यहां पर है कि हाल ही में कौपा अमेरिका 2020 का किताब किसने जीता है कोपा अमेरिका के बात करें यहां पर अरजंटेनिया के दुआरा दौस्तों यह खित लिया गया यहाँ पर आपको बिल्कुल सही आंसर रहेगा विंबल्डन पुरुसकार एकल किताब पुरुस में जितने वाले नोवाग जोकोविच बन गए हैं यह मुस्ट इंपोर्टेंट है यहाँ पर नेक्स एकरम बात करें अगला के उस्थन आपके लिए यहाँ पर है कि द्यान में रखेंगे इस बुक को भी एंड अगला क्योशन यहाँ पर आपके लिए है हाल ही में किसे बीकेस सहीत पुरुसकार से सम्मानित किया है इंपोर्टेंट रहेगा और यहाँ पर अगर हम बात करें तो एमेमोयर ओफ दा एमर्जेंसी नामक पुस्तक किस ने लिखी ह है तो यहाँ पर जो बुक है दोस्तों दस्ट्रगल विदिन एमेमोयर ओफ दा अमर्जेंसी जो रिसेंटली बुक लिखे है यह आशोक चक्रवति की द्वारा इस बुक को लिखा गया है एंड इबुक काफी इंपोर्टेंट है तो ध्यान में रखेंगे इसका कवर पेज आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे यह बुक लिखी है अशोक चक्रवति की द्वारा अगला क्यों आपके लिए है कि कौन देश वर्ष 2026 में होने वाले BWF विशू चैंपियंशिप की मिजबानी करेगा यहाँ पर आप ध्यान देंगे भारत हमारा देश इंडिया के द सबसे बड़ा सोलर पार्क स्थाबित किया जाएगा तो इंपोर्टेंट है यहाँ पर नेशनल थर्मल पावर कोर्पोरेशन है दोस्तों लिमिटेड उनके दवारा यहाँ पर सोलर पार्क सबसे बड़ा जो बनाया जाएगा वह गुजरात में आप देखेंगे कुछ इस त स्रोतों से साथ हजार मेगावाट बिजली बनाने का इसमें जो है वो दावा किया गया है इसको लेकर टार्गेट किया गया है ध्यान में रखेंगे अब बात आए हैं गुजरात की तो जैसे कि हमने इसको देखे लिया है गानिनगर कैपिटल है नबरो डिस्टिक 33 है सब्सक्राइब और राजसवा की सीटे ध्यान में रखेंगे 26 और 11 है आगे बढ़ते हैं अगला क्रेशन यहां पर देखते हैं बुक है यहां पर ग्रेट बिग लोएन नामक पुस्तक किसने लिखी है यह जो बुक है दोस्तों ग्रेट बिग लोएन यह लिखी गई है बाल कि चार्जिंग स्टेशन देश अम सबसे बड़ा है यह महराश्त्रा में जो है लगा घया है माराश्त्र की राजदानी यहां पर मूंबई है एंड यहां पर आप इमेज में में देख पारे होंगे माहराष्टा के बारे में अगर हम जाने जनरल डिटेल तो यहां पर देखेंगे डिस्टिक हैं 36 इंपोर्टेंट पार्क हैं वाल लाइफ सेंचुरी जो हैं चंदोली पेंच नवे गाउं गुगामल पार्क संच गांदी बॉरिविल जिसे हम बोलते है यह काफी इंपोर्टेंट हैं इसके अलवा गौर्णर हैं आपर बीस को सियारी सीम हैं उदर उठाकरे लोगसभा की सीटे 48 हैं राजसभा की सीटे 19 हैं द्यान में रखेंगे माराष्टा कहां पर लाइए करता है वो आप यहां पर मैप के थुरू देख पाएंगे इसकी ज यहां पर 11 जुलाई को आप सभी को ताव विश्व जनसंग क्या दिवस मनाया जाता है और यह काफी इंपोर्टेंट है तो इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे इसके अलावा दोस्तों एक और इंपोर्टेंट याद रखेंगे 15 जुलाई को विश्व कोशल दिवस मनाया जाता है वो भी काफी इंपोर्टेंट है तो यह थे जुलाई मन्त के अभी तक के टोप हमने आराउंड 60 पलस जो है क्यों संस देखें करंट अफेर के इन सभी को आपने आच्छे से देख लिया है आपको याद हो जाएंगे एक से दो बार देखेंगे तो आने वाले आपक को डिस्क्रिप्शन बोक्स में इसके साथ ही आई बटन में वहां पर आप जाकर देख सकते हैं तो चलिए इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं नेक्ट वीडियो में मिलेंगे वीडियो अगर अच्छे लगी हो तो प्लीज लाइक और शेर और कमेंट जरूर से कर दें द